दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है AGRI MASTI यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का ये वीडियो छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर का BA, BSc, BCom, MA, MSc, MCom final result 2023 से संबंधित है। दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि बीए, bsc, bcom या फिर एमए, एमएससी, एमकॉम वालों का फाइनल रिजल्ट 2023 कब तक जारी किया जाएगा, चूँकि पेपर संपन्न हो चुका है। अप्रैल से पेपर स्टार्ट था जो कि मई तक पेपर चला है। मैं वीडियो में आगे आपको डिटेल्स से बताऊंगा कि आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, आप लोगों को सब चीज़ें बताऊँ, उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी छात्र इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि कानपुर यूनिवर्सिटी की हर छोटी बड़ी न्यूज़ आपको सबसे पहले और सबसे सटीक रूप से यहाँ पे दिया जाता है। और दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पे आपको हर छोटी बड़ी अपडेट आसानी से मिलती रहेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों हम लोग टॉपिक पे चलेंगे कि csjmu कानपुर का BA, BSc, bcom या फिर MA, MSc, MCom वालों का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि BA, BSc, bcom या फिर MA, MSc, MCom वालों का रिजल्ट 2023 का फाइनल कब तक जारी किया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय में ये जो आप लोग का एग्जाम हुआ था वो एनुअल एग्जाम हुआ था, वार्षिक एग्जाम हुआ था और इससे पहले सेमेस्टर एग्जाम्स हुए थे जिसका रिजल्ट अभी तक सभी रिजल्ट्स नहीं आया है। अतः यूनिवर्सिटी का कहना है कि सभी सेमेस्टर्स परीक्षाएं जो भी हुआ था उसका रिजल्ट आपको जून के महीने के ख़त्म होते होते मिल जाएगा। यानी जो सभी सेमेस्टर परीक्षाएं हुई थी उनका रिजल्ट लास्ट जून तक आ जाएगा और लास्ट जून तक रिजल्ट आने के बाद जो एनुअल एग्जाम हुए थे जैसे BA, BSc, bcom वालों का जो कि फाइनल ईयर का एग्जाम हुआ है इस बार, उनका रिजल्ट जारी किया जाएगा। यानी दोस्तों कुल मिलाकर आपको बताएं तो आप लोगों यानी फाइनल ईयर वालों का रिजल्ट जून महीने के आखिरी सप्ताह तक आ सकता है या फिर ये जो है आपका रिजल्ट का डेट जुलाई में भी जा सकता है, क्योंकि सबसे पहले जो सेमेस्टर परीक्षाएं हुई थी उसकी रिजल्ट देना जरूरी है, ठीक है, जो कि अभी तक नहीं आया है। तो जैसे ही सेमेस्टर परीक्षाओं का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा सभी का, उसके बाद एग्जाम जो हुआ था एनुअल यानी आप लोग का एग्जाम हुआ था उसका रिजल्ट जारी किया जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। तो आप इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।